इलाही ने किया जहान को प्रपोस, जहान ने लगाया इलाही को गले बात कर रहे हैं कलर्स टीवी के शो, जुनूनियत की लेटेस ट्रैक में क्या कुछ ट्इज्ट और टर्न्स देखने को मिलेंगे अबकमिंग ट्रैक में आप देखते हैं कि जो जहान है वो डिस्चार्ज हो चुका है और अपने रूम पर पहुच चुका है और इसी के चलती है जैसे ही इलाही अपनी छट पर आती है और देखती है कि जहान के घर का दर्वासा खुला होता है तो वो इलाही समझ जाती है के जहान अभ hospital से discharge हो चका है और इलाही बहुत खुश होती है और कहती है के आज समय जहान से अपने दिल की सारी बाते कह दूँगी और फिर हम देशा के लिए जहान के साथ हो जाओंगी और उसके बाद इलाही भाग भाग कर जाती है जहान के घर पर और वो देखती है कि जहान अखेला होता है और इसी के चलते इलाही लगा लेती है जहान को गले और जहान को भी बड़ा शौक लगता है कि आखिरकार इलाही को हुआ क्या है और इलाही कहती है कि जहान तुम्हें पता नहीं है मैं तुम्हारे ले क्या कुछ फेल करती हूँ औ अब मैं तुम्हें सिर्फ और सिर्फ वो बताना चाहती हूँ जो मेरा दिल तुमसे कहना चाहता है और जैसे ही इलाही अपने दिल की बाते कहती है जहान से पहले तो जहान को अच्छा लगता है और उसके बाद जहान को याद आ जाता है कि उसको सिर्फ और सिर्फ अपने मकस प्रद्पर और अपने सपने पर ही ध्यान देना है और वो इलाही को पीचे धक्का दे देता है अब देखना ये होगा कि आखिर कार क्या जहान तोड़ देगा इलाही का दिल क्या इलाही समझ पाएगी जहान की बातों को इस रैक को लेकर आपको क्या कुछ है कहना कॉमेंट सेक्षन में बताएं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले